सरल करें। तीन ए गुणे ए की घात पाँच गुणे ए का वर्ग। यहाँ हमें इसे सरल करने के लिए घातांकों के नियम का उपयोग करना होगा और जिस नियम का हम प्रयोग करेंगे वो है, अगर हम ए की घात x ले लेते हैं और इसका अगर हम गुणन करें ए की घात y से, तो यहाँ पर हमारे इन दोनों पदों में हमारा आधार समान है। तो जब भी हमारे पास ऐसा गुणन आता है तो इसे हम लिख सकते हैं ए की घात x धन y। यहाँ पर अगर हमारे पास आधार समान होता है तो हम यहाँ पर घातों को जोड़ सकते हैं और ऐसा क्यों होता है हम थोड़ी देर में देखेंगे, लेकिन चलिए अभी के लिए हम इसका प्रयोग करके इसको थोड़ा सरल करते हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हमारे पास है ए की घात पाँच और ए का वर्ग। यहाँ पर हमारे पास आधार समान है और यहाँ पर इनके घात अलग-अलग हैं। तो हम यहाँ पर इस नियम के अनुसार इनकी घातों को जोड़ सकते हैं और इसको मैं लिख सकती थी ए की घात पाँच धन दो के बराबर, ये बराबर है इसी चीज़ के। और यहाँ पर तीन ए जैसा यहाँ पर है इसको मैं यहाँ उतार लेती हूँ, तो ये बराबर हो जाएगा तीन ए गुणे ए की घात पाँच धन दो के बराबर। और अब ऐसा क्यों हुआ हम इसकी चर्चा करते हैं। चलिए देखते हैं कि हमने यहाँ पर घातों को कैसे जोड़ा है। तो अगर मैं यहाँ से ए की घात पाँच ले लेती हूँ तो ए की घात पाँच का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है ए का गुणा करना पाँच बार स्वयं में। तो अगर हम ए का गुणा कर देते हैं पाँच बार ए से तो क्या होता है, ए गुणे ए गुणे ए गुणे ए गुणे ए। तो ये चीज़ हो गई ए की घात पाँच के बराबर। और इसी तरह से अगर हम ए के वर्ग को ले लें तो ए के वर्ग का मतलब होता है ए का गुणा करना ए में दो बार। तो चलिए हम लिखते हैं इसे यहाँ पर ए गुणे ए, ये चीज़ दिखाती है हमारे ए के वर्ग को। और अब यहाँ पर हमें इन दोनों संख्याओं का आपस में गुणन करना है। तो इन दोनों का गुणन करने के लिए मैं इन दोनों के बीच में गुणन चिन्ह लगा दूंगी, ठीक है। तो हम कह सकते हैं यहाँ से कि हमारी ये वाली जो संख्या है ये बराबर है ए की घात पाँच को ए के वर्ग में गुणा करने के। और हम देख सकते हैं कि ये वाला जो हमारा व्यंजक है इस रंग में ये ए की घात पाँच को दिखाता है और ये वाला जो व्यंजक है हमारा ये दिखाता है ए के वर्ग को। तो इन दोनों के गुणन से हमें क्या मिल रहा है, इन दोनों के गुणन से हमें सात बार ए मिल रहा है। यहाँ पर पांच बार ए और यहाँ पर दो बार ए। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ अगर हम इन दोनों का गुणा कर रहे हैं तो हमें सात बार ए मिल रहा है, हमें सात बार ए का गुणन मिल रहा है। तो हम कह सकते हैं कि ए की घात पाँच गुणे ए का वर्ग ये बराबर होता है ए की घात पाँच धन दो, या फिर हम कह सकते हैं ए की घात सात के बराबर। यहाँ पर हमारे पास सात बार ए था, ठीक है। तो इस चीज को मैं लिख सकती हूँ तीन ए गुणे ए की घात सात के बराबर। तो चलिए अब हम आगे इसको सरल करते हैं। अभी भी हमारे पास यहाँ पर एक ए है और यहाँ पर हमारे पास ए की घात सात है। तो क्या और आगे हम इसे सरल कर सकते हैं? और मैं चाहूंगी कि आप यहाँ रुकें और इस बारे में खुद सोचें। तो ठीक है, यहाँ पर हमने ए लिखा हुआ है और इसकी कोई घात नहीं है, लेकिन जब भी, भी हमारे पास ऐसा कोई भी, ऐसी कोई भी संख्या होती है जिसकी हम घात नहीं लिखते हैं तो उसका मतलब होता है कि उसके पास एक घात है, यानी कि ए का मतलब होता है ए की घात एक, ये बराबर होता है ए के ही। तो हम कह सकते हैं कि ये चीज़ बराबर है ए की घात एक के। और यहाँ पर हम ए की घात एक और ए की घात सात का फिर से इस नियम के द्वारा सरलीकरण कर सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि अगर ए की घात एक है और ए की घात सात का हमें गुणा करना है तो ये बराबर होगा ए की घात एक धन सात के, ठीक है। तो ये चीज बराबर हो जाएगी तीन गुणे ए की घात आठ के बराबर। तो हम कह सकते हैं कि अगर हम इसे सरलीकृत करें तो हमें मिलता है तीन ए की घात आठ।